Welcome है मेरे न्यू वीडियो में आप सभी का। सो सो आज मैं गई हूँ सेक्टर 29 Gurgaon का मेला देखने। सो, चलो आपको भी विज़िट कराती हूँ। ये है एंट्रेंस पे काफ़ी सारी शॉप्स जो कि बहुत सारे आर्टिफिशियल फ्लावर्स प्लांट्स दे रही थी। एंड यहाँ पे आपको काफ़ी चीज़ें अमेजिंग चीज़ें दिखाई देंगी जो कि आप परचेज़ करना ज़रूर चाहोगे। ये थी एक फ़र्नीचर की शॉप जो कि काफ़ी एंटीक चीज़ें यहाँ पे सेल कर रही थी एंड काफ़ी अच्छे अच्छी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। ये थे food स्टॉल जो कि एकदम एंडिंग पॉइंट्स में लगे हुए हैं। काफ़ी चाइनीज़ आइटम्स हैं, पिज़्ज़ा है। सो, काफ़ी चीज़ें यहाँ पे आपको फूड्स के ऑप्शंस काफ़ी मिल जाएंगे। सो, यहाँ पे ना बहुत सारे झूले भी हैं जो कि बच्चों के लिए अमेजिंग प्लेस है। वो यहाँ पे आके काफ़ी मस्ती कर सकते हैं जो कि मेले में ऑलवेज़ आपके लिए ऐसी चीज़ें तो बहुत इंटरेस्टिंग होती हैं, ख़ास करके छोटे बच्चों के लिए। सो, यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं उनके लिए झूले के भी एंड काफ़ी बैलून्स भी यहाँ पे मिल रहे हैं कार्टून वाले। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो। कमेंट बॉक्स में बताना कि आप मेले का वेट करते हो या नहीं करते हो, या मेले से आप क्या-क्या बाय करते हो, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। सो, यहाँ पे काफ़ी गेम्स भी हैं, गेम्स के लिए भी है, सेल्फी स्टिक वीडियोस भी वाला है वहाँ में आप बना सकते हो। एंड काफ़ी बहुत सारे अच्छे अच्छे स्टॉल्स थे, भेलपूरी का स्टॉल था और shopping के लिए काफ़ी काफ़ी स्टॉल्स हैं यहाँ पे। जैसे स्वेटर्स ले सकते हो आप, यहाँ पे इयरिंग्स ले सकते हो, नेकलेस सेट ले सकते हो एंड आप अपने सोफे के लिए कुशन्स कवर्स ले सकते हो। काफ़ी चीज़ें हैं, मैं आपको आगे ज़रूर दिखाऊंगी। तो यहाँ पे देख सकते हो बड़ा वाला झूला भी है जो कि मुझे उसका फोबिया है, मैं नहीं झूल सकती, वो बहुत डर लगता है मुझे वहाँ पे। सबसे अच्छी चीज़ कि मुझे ना shopping करना मेले में बहुत पसंद है, because बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मिलती हैं और एक यादें रहती है मेले के हिसाब से कि हमने ये वहाँ से लिया था और मुझे बहुत इंतज़ार रहता है मेले का। सो मुझे घूमना बहुत पसंद है। यहाँ पे आ गए, ये स्टॉल पूरा का पूरा स्वेटर्स पे है एंड यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे जैकेट्स भी थे, तो वहाँ पे आप जाके देख सकते हो। ये पूरा एरिया गेम्स का है, गेम्स खेलना पसंद है तो यहाँ पे आके ट्राई ज़रूर कर सकते हो। जब हम गए थे तो बहुत सारा रश था। ये बहुत एंटीक चीज़ है, ये शॉप पे आप जाके ज़रूर देखना। यहाँ पे कुशन्स कवर्स हैं, घर के लिए सारा का सारा सामान है यहाँ पे, और डाइनिंग टेबल्स के डेकोरेशन के लिए भी है। फ्रूट बास्केट जो है यहाँ पे फ्रूट वाली, वो बहुत अच्छी है, हैंडमेड है, काफ़ी कॉस्टली भी थी लेकिन पैसा वसूल है। अगर एक हैंडमेड वाली चीज़ आप ले रहे हो तो काफ़ी काफ़ी उसमें मेहनत लगती है। एंड यहाँ पे बच्चों के लिए बहुत सारे झूले एंड ये आप देख सकते हो कुशन्स कवर्स हैं यहाँ पे। काफ़ी घर का आइटम आपको यहाँ पे मिल जाएगा, काफ़ी रीज़नेबल प्राइस पे भी है। कुछ हैंडमेड है जो कॉस्टली है बट वो हाथ से बनाए गए हैं तो आप देख सकते हो अपने हिसाब से। सो, यहाँ पे ये बच्चों के स्टॉल्स थे जहाँ जहाँ पे आपको उनके आर्ट्स के काफ़ी चीज़ें मिल जाएगी स्टेशनरी के लिए। एंड स्कूल बैग्स भी थे छोटे छोटे पेन्स थे उनके लिए काफ़ी ऑप्शंस थे वहाँ पे। मेलों में ना सबसे अच्छे ऑप्शन बच्चों के लिए होते हैं, चाहे वो उनके आर्ट से हो, चाहे उनके झूले से हो, कुछ भी। बच्चों के लिए तो बहुत अच्छे अच्छे बैलून्स भी थे, झूले भी थे, सारे ऑप्शंस बच्चों के लिए होते हैं। और ये झूले तो बहुत ख़तरनाक थे भाई, मुझे तो बहुत डर लगता है। आप बताओ, आपको मज़ा आती है झूले में बैठने में या नहीं? काफ़ी सारे ऑप्शन है झूले में यहाँ पे। सो, अभी वहाँ पे आपको पहले भी दिखाया था वहाँ पे भी था ऑप्शन। यहाँ पे एक शॉप आती है जहाँ पे सारे बच्चों का सामान मिल रहा होता है। ये होता है सबसे बड़ा वाला झूला जो कि काफ़ी पास से मैंने आपको दिखाया है। एंड ये तो पूरा फुल ही था बहुत सारे लोग थे जो झूल रहे थे जो डर के आगे जीत वाला काम कर रहे थे वो कर सकते हैं। एंड ये स्टॉल्स आ गए यहाँ पे काफ़ी ऑप्शंस थे आपके अचार के स्टॉल्स थे पापड़ के स्टॉल थे जो कि मैं लेके आई हूँ पापड़ बहुत सारे जो कि मुझे पसंद है। एंड यहाँ पे बहुत सारे एक वेजिटेबल शॉप थी जहाँ पे कटिंग करके वो दिखा रहे थे जो मशीन आती है। एंड uh, सबसे अच्छी चीज़ यहाँ पे ज्वेलरीज मिल रही थी क्लेचर्स मिल रहे थे हेयर बैंड्स मिल रहे थे जो कि twenty rupees each ten rupees each था। ये भी स्टॉल आप चेक कर सकते हो। टैटो का भी वहाँ पे स्टॉल लगा होता है। टैटो बनवाना हो तो भी आप जा सकते हो। एंड यहाँ पे ऑप्शन था टेडी बियर का एंड हैंड बैग्स भी बहुत सारे थे। गुजराती आंटी आके यहाँ पे स्टॉल लगाई हुई हैं। सो, काफ़ी स्टाइलिश बैग्स थे उनके पास जो कि आप बोहो बैग्स लेना चाहते हो तो यहाँ से बाय कर सकते हो। अमेजिंग बैग्स थे झोले वाले बैग्स थे काफ़ी वर्क था उनमें। सो वो भी आप ले सकते हो। एंड यहाँ पे गॉगल्स की शॉप्स भी थी एंड बेडशीट सूट्स एक्सेट्रा आपको यहाँ पे मिल जाएँगे। काफ़ी प्राइस भी आप डिपेंड करता है आप लेना चाहते हो या नहीं। प्राइस तो काफ़ी हाई लगा मुझे। ये एक शॉप थी ज्वेलरी की जहाँ पे काफ़ी अमेजिंग कलेक्शन था। हमने यहाँ से एक बाई किया हुआ है एंड वो अमेजिंग कलेक्शन था बिकॉज़ वो चंडीगढ़ की शॉप थी और वहाँ पे इयरिंग्स एंड नेकलेसेस बहुत रीजनेबल प्राइस भी था और काफ़ी एंटीक मिल रहा था तो मैंने बाई किया वहाँ पे। ये स्टॉल प्यारा सा डेकोरेट किया गया था। इसमें गणपति जी बैठे हुए थे, बहुत प्यारे लग रहे हैं एज अ एंट्रेंस पे हैं ये। और काफ़ी शॉप्स हैं यहाँ पे बर्तन की एंड बहुत सारे प्लेट्स के ऑप्शन है, कप्स के ऑप्शंस मिल जाएँगे आपको, फ्लावर पॉट्स के ऑप्शंस मिल जाएँगे। अगर आप एक घर डेकोरेट करना चाहते हो अच्छे से तो यहाँ पे काफ़ी ऑप्शंस हैं। एंड अमेजिंग चीज़ें हैं, जैसे एक मेला होता है वैसे ही बहुत खूबसूरती से इसे लगाया गया है। ये पंडाल भी काफ़ी अच्छा कैसा लगा मुझे कमेंट ज़रूर करना।